करा गरीब बने पीटे चाटे रहड़ी हटवा दे उनकी, और क्या करे नंद किशोर। नंद किशोर बदमाशी से अलग और भी कुछ कर सके
अच्छा, वैसे योगी जी कैसे हैं?
है?
योगी जी कैसे हैं?
योग
हाँ, परेशान किया उन्होंने?
और
किसको परेशान किया है?
सबकी रहड़ी बहड़ी फेंक दी वाला।
रेड़ी फेंक देते थे।
हाँ, पैसा कमा रो खूब।
अच्छा,
बढ़िया माहौल चल रहा है
कौन जीत रहा है यूपी में?
यूपी में। अभी अखिलेश क्या चल रहा है।
अखिलेश की हवा चल रही है।
हाँ, अखिलेश की हवा चल रही है।
कुछ दिनों पहले तो आप लोग कह रहे थे योगी की हवा चल रही है।
अब समय समय पे सारे
लोगों से जान लेते हैं कुछ। इस बार चुनाव आने वाला 10 फरवरी को मतदान करना, वोट करना, किसको करिएगा आप लोग?
मदन भैया को करेंगे भैया।
हाँ।
वोट जो मदन भैया को देंगे।
अच्छा, विधायक साहब को से नाराजगी हो गई है क्या, जो अभी विधायक है?
नहीं नहीं भैया, हम वो हमारे अपने हैं, हम उनको ही देंगे।
हाँ? अच्छा, आप क्या कहेंगे?
मदन भैया।
मदन भैया।
हाँ।
अच्छा, आपने टीम में RLD लगा भी रखा है यहाँ।
हाँ।
RLD को काफी प्रचार चल रहा लग रहा है।
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ।
या मत भैया, यहाँ तो मदन भैया जो भी है।
हाँ? हाँ, ऐसा क्यों है?
हाँ, नंद किशोर नाम है, बढ़िया काम करे, बढ़िया नहीं हुए ना।
नंद किशोर जी ने नहीं काम किया
नंद किशोर ना, नंद किशोर तो बेकार है चौदा।
हाँ, क्या क्या काम किया?
हाँ, जैसा हमारा मदन भैया काम करे ऐसा नंद किशोर कर देगा है?
क्या क्या किया था नंद किशोर जी ने वैसे?
नंद किशोर ने तो कुछ भी ना करा, गरीब बने पीटे चाटे रहड़ी हटवा दे उनकी, और क्या करे नंद किशोर। नंद किशोर बदमाशी से अलग और भी कुछ कर सके
अच्छा, वैसे योगी जी कैसे हैं?
है?
योगी जी कैसे हैं?
योगी भी ठीक है अपनी जगह, पर हमारे मदन भैया से सब तड़ा है।
हाँ। अच्छा, तो योगी जी जीतेंगे कैसे, जब सरकार कैसे बनाएंगे जब आप लोग यहाँ मदन?
हाँ, बस सरकार बनो नहीं बनो, हम तो अपने मदन भैया बनाएंगे।
हाँ,
हाँ, भैया ही भैया है।
क्या कहेंगे भैया, आपको क्या लगता है?
भैया की तरफ ही रुझान है हमारा तो सबके यहाँ पे। अच्छा काम करते हैं, समाज में क्षेत्र में नाम भी है उनका।
अच्छा, और मुख्यमंत्री योगी जी बाबा कैसे लगते हैं आपको?
बाबा जी भी अपनी जगह ठीक है, बाबा जी भी ठीक है अपनी जगह। और देखो जैसा भी होगा उनका भी। यहाँ तो विधायक जी का ही जोर है सब, लोनी क्षेत्र से विधायक जी की जब पक्की जीत है। हाँ जी,
बाबा जी को कैसे जीतेंगे फिर इस बार, सरकार कैसे बनाएंगे जब आप लोग RLD को दे दीजिएगा?
बाबा जी अलग से जहाँ से बनाएंगे वहाँ से बनाएंगे, यहाँ तो विधायक जी का ही है सब कुछ। हाँ जी।
मदन ही रहेंगे। हाँ,
मदन ही है, मदन यहाँ तो
बाबा जा रहे हैं। बाबा एक मिनट, बाबा यहीं के हैं आप? लोनी के?
हैं जावली के है कि हम तो।
लोनी से ही हैं? जावली से?
हाँ
अच्छा अच्छा, क्या लगता है mahaul kya hai यहाँ पे चुनाव को लेकर के? 10 तारीख को वोट करना आप लोगों को।
हाँ, बाहर तो मदन भैया की है बहुत सब।
अच्छा, मदन भैया मतलब कुछ काम भी किए हैं? अभी तो कभी जीता नहीं है।
मदन भैया ने बहुत काम करे हैं।
अरे आप थोड़ा सा इनको बोलने दीजिए।
बहुत काम करें।
2 मिनट हमें दिखाना, हम बताएंगे।
हाँ हाँ चलो, सब काम कर रहा हूँ मदन, सब काम कर रहा बढ़िया।
जी अच्छा, और जो विधायक थे बीजेपी से नंद किशोर जी,
मैंने कुछ भी ना करो, मैंने तो कुछ नहीं करो और परेशान कर दी दुनिया,
हाँ हाँ, परेशान किया उन्होंने?
और
किसको परेशान किया है?
सबकी रहड़ी बहड़ी फेंक दी वाले पैसा।
रेड़ी फेंक देते थे।
हाँ पैसा कमा रो खूब।
अच्छा अच्छा, ये नंद किशोर जी जैसे इस बार नहीं जीतेंगे RLD से, मदन भैया जीत जाएंगे आपको लगता है?
अब भैया भाई का माहौल है वैसे सब बड़े।
अच्छा, और कांग्रेस और वो भी बसपा के भी प्रत्याशी खड़े हो रहे हैं।
देखो जी। हाँ तो भाई कोई कांग्रेस में गठबंधन नहीं है, वो गठबंधन में ही है हमारा मदन भैया।
हाँ, आपके यहाँ तो लगा भी है हैंडपम्प मदन भैया। मदन भैया का काफी जोर चल रहा है क्या यहाँ पे?
बहुत बढ़िया जोर चल रहा है मदन भैया का, और ये सारा इलाका ही मदन भैया का है भैया।
अच्छा,
हाँ, सारा इलाका
जावली से पूरा समर्थन मिल रहा है।
पूरा समर्थन जावली से मिल रहा है, सारे क्षेत्र से ही, सारे क्षेत्र से मदन भैया का समर्थन मिल रहा है।
अच्छा,
मदन भैया जीत में रहेगा।
लेकिन योगी बाबा को नहीं जिता रहे आप लोग इस बार?
और हम तो जिता रहे हैं, और योगी को भी और उनको भी, सबको जिता रहे हैं।
हाँ
ऊपर जून तो समय पे आ जाए उसी जिता देंगे।
हाँ,
अरे भैया न्यू ना बदले भैया की मोहर लग रही है, जो नंबर पर आ जाएगा उसी को जय जय माता की।
कैसे कैसे योगी बाबा कैसे सरकार बनेगी?
भैया मैं तो ना योगी देखे ना जोगी देखे, मैं तो कहने के बाद सुना है नाम बढ़िया है भाई, योगी ने जो कर रखा है बढ़िया कर रखा है, उसको भी जिताना चाहिए, ऐसे नहीं है।
हाँ
वो तो कैंडिडेट तो मोदी के भी बहुत है, उस मोदी के भी बहुत है और योगी के भी बहुत है।
हाँ, नंद किशोर जी तो हैं।
नंद किशोर जी है तो उनकी भी अच्छा क्षेत्र में 5 है तो 5 में तो 2 इधर चले गए तो 3 तो आई तैयार, ऐसी बात है।
हाँ
3 उसकी भी हैं, 2 हमारी हैं तो 3 उसकी भी हैं।
हाँ हाँ
जग्गू तो सरकार है उसकी, उसकी तो अभी फिलहाल सरकार है, उसकी भी तो है।
हाँ, तो योगी से आप लोग बहुत ज्यादा खुश हैं।
हाँ खुश हैं हम सबसे, हम तो सबसे ही खुश हैं।
तो नंद किशोर जी को क्यों नहीं वोट कर रहे हैं फिर?
कैसे देखो जी नंद किशोर, हम हमारे गांव को अपने अपनी दाढ़ी में आँच लग गई, बताओ अपनी को बुझाओगे दूसरे की बुझाओगे? बताओ आप बताओ, अपनी को बुझाऊं दूसरे की बुझाऊं?
तो आपके अपने हैं मदन भैया इस,
हाँ भैया अपने अपने को मरेगा
मतलब योगी के जो समर्थक हैं वो भी जो है नंद किशोर गुर्जर को, बीजेपी के कैंडिडेट को वोट नहीं करेंगे इस बार।
कैंडिडेट की मार, हमारे को पता नहीं इस बारे में। कहने के बाद जब अपना अपने घर में से खड़े हुए तो उसे जिताऊं मैं बाहर ले जिताऊं, बताओ।
आप क्या कहेंगे?
हम तो विधायक जी को जिताएंगे, विधायक को जिता रहे हैं मदन भैया को।
हैं मदन भैया? तो मदन भैया तो विधायक अब होंगे ना, विधायक तो कहाँ पहले थे अब।
पहले भी नहीं थे, फिर भी हम तो उसे विधायक ही मानते हैं, क्योंकि।
आप क्या कहेंगे भैया?
हाँ जी, हाँ जी, हम तो कह रहे हैं ठीक है, बढ़िया रहेगा, सब ठीक ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ, सरकार किसकी बनेगी, बीजेपी की या फिर सपा की बनेगी?
भाई किसका पास कैसे कहे तो 5-4 लड़े तो पड़ा ही है, एक आधा तो पड़ा ही है, दो बढ़िया जी, एक तो जीत जाएगा कोई ना कोई भाई।
हाँ, कौन जीतेगा?
हैं?
कौन जीतेगा?
देखो भाजपा
हाँ?
भी जीत सका है, भाजपा भी जीत सका है, वो भी जीत सका।
क्या कह रहे? भाजपा भी जीत सके।
हाँ दोनों जीत भाई अंतर 2 3 4 उठ रहे, पता नहीं तक एक बता सके।
यहाँ से कौन जीत रहा है? मदन भैया, नंद किशोर और रंजीता हैं, तमाम लोग हैं।
अरे <laughs> मदन भाई भी जीत सकता है।
हाँ अच्छा,
अपना क्यों समय खराब कर रहे हो? लोनी क्षेत्र में मदन भैया आ रहे, मदन भैया ही आ रहे
हाँ अच्छा। लेकिन कुछ दिनों पहले इसलिए बर्बाद कर रहे हैं, कुछ दिनों पहले यही आप ही लोग कह रहे थे योगी योगी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है।
जी। सपा आ रहा, अखिलेश आ रहा, जयंत आ रहा, और मदन भैया आ रहा, नंदू नौ कहीं भी।
तो देखिए इनका कहना है क्यों अपना जो है समय बर्बाद कर रहे हैं, यहाँ से तो मदन भैया आएंगे। हाँ?
मदन भैया आएंगे यहाँ से।
क्यों भैया, आप लोग किसको सरकार बना रहे हैं?
सरकार भैया यहाँ तो हमारी मदन भैया की सरकार रहेगी।
हाँ, और वैसे किसकी सरकार बनेगी?
बस एक बार से तो मतलब नहीं हमें, पर हाँ हम मदन भैया के हैं, मदन भैया जिसे चाहो उसे बना लो।
तो यहाँ कैंडिडेट का बहुत बड़ा असर दिख रहा है। वैसे भले ही ये लोग बीजेपी बीजेपी करते हों, लेकिन यहाँ पर कैंडिडेट का असर इतना है कि यहाँ पर मदन भैया मदन भैया ही सब लोग नाम ले रहे हैं। और यहाँ पर जो लोग हैं उनसे पूछते हैं, यहाँ पर कुछ बिक्री बाजार भी लगे हुए हैं, तमाम लोग खरीदारी कर रहे हैं। यहाँ पर महिलाएं भी ज़्यादा दिख रही हैं, तो जानते हैं ये लोग भी खड़े हुए हैं। क्या कहेंगे आप लोग, यहाँ पे चुनाव होने वाला, मतदान करने वाले हैं आप लोग 10 तारीख को, किसका यहाँ पे लग रहा है जोर?
मदन भैया,
हाँ,
अब मदन भैया का ही लग रहा भैया।
मदन भैया का यहाँ पे ज़्यादा जोर है।
हाँ जी।
मतलब ये सही में कह रहे हैं या फिर मतलब अंदर से बीजेपी तो नहीं है ऐसा योगी योगी को?
नहीं भैया, हम तो मदन भैया को जिताएंगे।
हाँ,
हमारे तो मदन भैया ही जो कुछ भी है।
और योगी जी कैसे हैं? योगी जी मुख्यमंत्री के?
योगी जोगी हमें ना पता भैया, हमारे तो मदन भैया बढ़िया।
अच्छा,
हाँ जी, यही जीतने चाहिए हमारे गांव में।
क्या कहेंगे आप यहाँ से? यहाँ से कौन जीत रहा है?
यहाँ से मदन भैया, योगी जी ने कुछ नहीं किया, वैसे एक छलावा है योगी मोदी का।
हाँ,
अब के मोदी और योगी दोनों हारेंगे। मदन भैया यहाँ से पक्की सीट।
मदन भैया की पक्की सीट है यहाँ से।
हाँ।
हाँ
मदन भैया तरीके तो आएगा, कोई रोक का नहीं है।
हाँ,
लोनी तो अब क्या एक तरफा जीतेगा।
तो आप लोग इतना खुल के बोल रहे हैं, क्या मदन भैया ने कुछ क्या दिया है आप लोगों को, कितना खुल के बोल रहे हैं आप?
मदन भैया हमारा गांव की नौक है बहुत बड़ी, उस बहुत बड़ा आदमी हमारे गांव को, और इस बार वो ही आएंगे।
हाँ हाँ,
कोई नंद किशोर नहीं आएगा, कोई नंद किशोर नहीं आएगा।
कुछ किया है इन्होंने आप लोगों के लिए? कुछ किया है आप लोगों के लिए? कुछ किया है?
हमारे लिए बहुत कुछ करा उनने।
बताइए क्या किया मदन भैया ने?
नंद किशोर पंद किशोर कोई नहीं आएगा। नौ जावली में लोनी से मदन भैया आएंगे।
मतलब बस एक नाम रट लिया आपने।
हाँ, मदन भैया ही आएगा।
अच्छा,
योगी पियोगी सरकार कोई नहीं आएगी।
हाँ, क्या कह रही हैं आपकी? कौन है?
हम भी जावली के ही है भैया।
जावली के तो है। मतलब यहाँ से क्या बन रहा माहौल चुनाव को लेके?
हमारा तो मदन भैया ही रहेगा बस।
हाँ, योगी जी नहीं इस बार मुख्यमंत्री बन पाएंगे?
ना ना, हम ना मानते कहीं अभी ना।
बाबा जी सही नहीं लगते क्या? हाँ,
हमें तो अपन मदन भैया चाहिए।
तो यहाँ पर देखिए जो माहौल है उस हिसाब से यहाँ पर ज़्यादातर लोग योगी और इनसे किसी से मतलब नहीं है, लेकिन प्रत्याशी से मतलब है। प्रत्याशी में RLD के जो यहाँ से मदन भैया खड़े हुए हैं उनका ज़्यादा जोर यहाँ पर दिख रहा है, इसीलिए मदन भैया मदन भैया लोग कर रहे हैं। तो इसी तरीके से आपको दिखाते रहिए कैसे ये माहौल एकाएक बदल रहा है और क्या कुछ हवा एक तरफा कैसे बह रही है। अभी कुछ दिनों पहले जब हम आए थे तो वहाँ यहाँ पर ज़्यादातर लोग मदन भैया तो बोल रहे थे, लेकिन कुछ ज़्यादातर लोग उसमें से ये भी थे बीजेपी के पक्ष में बोल रहे थे, और आज जो बीजेपी के पक्ष में बोल रहे हैं वो भी मदन भैया मदन भैया कर रहे हैं। तो ऐसे में देखने वाली बात होगी क्या कि चुनाव नज़दीक आते आते 10 फरवरी को जब यहाँ मतदान होगा तो क्या एक तरफा कहीं सपा को तो नहीं जा रहा है, ये देखने वाली बात होगी। देखेंगे रिजल्ट 10 मार्च को आएगा, उसके बाद ही पता चल पाएगा क्या कुछ होने वाला है। फिलहाल देखते रहिए, कैमरा पर्सन सुमित के साथ मैं प्रभात, forum4 से।
खबरों में बने रहने के लिए forum4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।